जय हिंद दोस्तों, आज हम एक महत्वपूर्ण सेगमेंट लेकर के आपके समक्ष उपस्थित हैं, जो कि अभी DSSB यानी DSSSB PGT का previous year का पेपर है, जो 2021 में हुआ था। ऑनलाइन मोड में आजकल पेपर हो रहे हैं, तो उसके एक कंप्लीट, अ, 80 क्वेश्चंस अभी आपके इस पार्ट में लेकर के आपके समक्ष उपस्थित हैं, जो हो सकता है कि आपके लिए उपयोगी साबित हो। अ, चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। हड़प्पा छवियों और लेखन का मुख्य स्रोत कौन सा था? इसका जो सही ऑप्शन है वह मोहर होगा। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है। कारण कि अधिकांश मोहरें जो होती थी उस समय एस्टीट्राइट से बनी होती थी, जो कि एक टाइप का मुलायम पत्थर हुआ करता था। कुछ टेराकोटा आई मीन मिट्टी के बने होते थे, सोना हाथी के दांत से भी बने होते थे। ऐसा माना जाता है कि मोहरों का मुख्य रूप से उपयोग व्यावसायिक उद्देश्य के लिए ही हुआ करता था। सबसे प्रसिद्ध मोहर पशुपति मोहर है, जो कि मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई थी। तो इस तरह से मोहनजोदड़ो और हड़प्पा से जुड़े हुए कुछ फैक्ट को आप और भी ध्यान में रखेंगे। लेकिन प्रश्न में पूछा गया था कि हड़प्पा छवियों और लेखन का मुख्य स्रोत कौन सा था, तो वह था मुहर। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 2, which of the following was not the metallurgical technique of Harappan civilization. निम्नलिखित में से कौन सी हड़प्पा सभ्यता की धातुकर्म तकनीक नहीं थी? तो आपके ऑप्शन है कोल्ड हैमरिंग, उथली ढलाई, दो टुकड़े पत्थर के सांचे, हाइड्रोमेटलर्जी। इसका सही जवाब होगा हाइड्रोमेटलर्जी। जो दूसरे ऑप्शन है कोल्ड, अ, हैमरिंग, बहुत ही सिंपल टेक्नोलॉजी जिसमें हम हथौड़े से पीट पीट कर किसी भी धातु को आकार में <laughs> परिवर्तित कर देते थे। जबकि सैलो कटिंग कास्टिंग जो है ये गर्म मोल्टन धातु को किसी भी खाली आकार में डालकर उसे शेप देना ही होता था, जिसको हम सैलो कास्टिंग या मेटल कास्टिंग कहते हैं। इस तकनीक से भी लोग अवगत थे। और टू पीस स्टोन माउल्ड, यह भी एक मोल्डिंग टेक्निक है जो की जानकारी हड़प्पा वासियों को थी। और हाइड्रोमेटलर्जी यह बहुत नवनी, नवीन तकनीक है जिसमें मेटल को उसके ओर्स से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, जो अपने आप में एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। तो इस तरह से इसका सही जवाब होगा हाइड्रोमेटलर्जी, जो ऑप्शन नंबर 4 में है। प्रश्न संख्या 3 की ओर चलते हैं। Name the tributary of Indus that dried soon after the Harappan civilization, preserving its remains from the annual flood. Sindhu की सहायक नदी का नाम बताइए जो हड़प्पा सभ्यता के तुरंत बाद सूख गई, इसके अवशेषों को वार्षिक बाढ़ से बचाती रही। इसका सही जवाब होगा हकरा नदी। ध्यान रखिएगा, हकरा, ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब है। यह सीजनल रिवर थी, याद रखना। सीजनल रिवर दो तरह की होती है, एक पेरिनियल और एक सीजनल। तो यह सीजनल रिवर थी, पेरिनियल जिसमें वर्ष भर पानी बनी रहती है। प्रश्न संख्या 104, आ, Bimbisara belong to which dynasty? Bimbisara किस डायनेस्टी से संबंधित थे? Belong to which dynasty? Bimbisara किस राजवंश के थे? हर्यक राजवंश, शिशुनाग वंश, मौर्य राजवंश, नंद राजवंश। इसका सही जवाब होगा हर्यक राजवंश।
हर्यक राजवंश की स्थापना 544 ईस्वी पूर्व में से लेकर के 412 ईस्वी पूर्व तक चली थी। इसके संस्थापक जो थे बिंबिसार थे, जिसकी राजधानी राजगृह, जिसको गिरिव्रज के नाम से भी जानते हैं। शिशुनाग वंश की अगर बात करें तो उसकी जो संस्थापक जो थे शिशुनाग थे, उसके स्थापना का जो टाइम पीरियड था चार सौ बारह से लेकर तीन सौ चौवालीस ईस्वी पूर्व तक। और नंद वंश की अगर बात करें तो उसके संस्थापक महापद्म नंद थे और मौर्य वंश जिसके संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य थे। इसका सही जवाब होगा बिंबिसार किस राजवंश के थे? तो हर्यक राजवंश के थे। ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है। Which of the following dynasty did not contribute in the rise of the Mughal Empire, Magadh Empire? निम्नलिखित में से किस राजवंश ने मगध राज्य साम्राज्य के उदय में योगदान नहीं दिया है? पूछा है किसने मगध साम्राज्य के उदय में योगदान नहीं दिया है? हर्यक राजवंश, शिशुनाग राजवंश, मौर्य राजवंश और गुप्त राजवंश। तो गुप्त राजवंश का इसमें कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। इसका सही आंसर होगा गुप्त राजवंश। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही जवाब है। गुप्त शासकों के लिए बिहार मगध की उपेक्षा की अपेक्षा उत्तर प्रदेश अधिक महत्व वाला प्रांत था। यानी गुप्त राजवंश जो थे वह मगध के बजाय अवध को विशेष रूप से ध्यान दिया करते थे, उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट वह अवध का प्रांत था। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर चार। प्रश्न संख्या, ये सभी प्रश्न एक्चुअली previous ईयर में पूछे गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, इससे आपको थोड़ा सा एक अंदाजा लग पाएगा कि किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। आप अपनी तैयारी उसी हिसाब से रखें और अपने ज्ञानवर्धन को हमेशा विकसित करते रहें। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। During the reign of which king did thirty six republics including Vrijji and Malla formed a confederacy and started war with Magadh? किस राजा के शासनकाल के दौरान ब्रिजी और मल्ल सहित छत्तीस गणराज्यों ने संघ का गठन किया और मगध के साथ युद्ध शुरू किया था? आपके ऑप्शन है बिंबिसार, कालाशोक, अजातशत्रु और घनानंद। इसका सही जवाब होगा अजातशत्रु, ऑप्शन नंबर थ्री। अगले प्रश्न की ओर है। What is the Mahapadmananda not described as in the Puranas? What is Mahapadmananda? पूछा है महापद्मनंद क्या है जो पुराण में वर्णित नहीं है? आपके ऑप्शन है एक रात, सर्वशत्रुआंतक, द्वितीय परशुराम, अमित्रघात। इसका सही जवाब है अमित्रघात। अब आपको बताऊं, महापद्मनंद को पुराणों के अनुसार इन नामों से जाना जाता है। सर्वक्षत्रांतक यानी क्षत्रियों का नाश करने वाला, भार्गव भी कहते हैं, दूसरे परशुराम का अवतार है, एक राट भी कहते हैं, एक छत्र भी कहते हैं, यानी इनका ही अलग अलग नाम है। जबकि अमित्रघात की अगर बात करें तो यह उपनाम तो बिंदुसार के लिए जाना जाता है, जो कि एक मौर्य राजा थे। यानी अमित्रघात का मतलब होता है शत्रु विनाशक। बिंदुसार को वायु पुराण में भद्रसार कहा गया है और जैन ग्रंथों में सिंहसेन भी कहा गया है। तो इस तरह से इन फैक्ट को आप ध्यान में रखें। प्रश्न पूछा गया था महापद्मनंद क्या है जो पुराणों में वर्णित नहीं है, तो महापद्मनंद जो एक अमित्रघात है, अमित्रघात, ऑप्शन नंबर फोर इसका सही जवाब होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
According to Purana, Jain and Buddhist text Mahapadmananda belong to which varna? पुराणों के अनुसार जैन और बौद्ध ग्रंथ महापद्मनंद किस वर्ण से संबंधित थे? आपके ऑप्शन है ब्राह्मण, शूद्र, क्षत्रिय, वैश्य। इसका सही जवाब होगा शूद्र। ऑप्शन नंबर टू इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है। Who was the last Nanda king? Who was the last Nanda king, यानी अंतिम नंद राजा कौन था? आपके ऑप्शन है महापद्मनंद, महा महानंद, महापद्मनंद, घनानंद और पंथुकानंद। इसका सही जवाब होगा घनानंद। अंतिम नंद शासक घनानंद थे, सिकंदर के समकालीन थे और यूनानी लेखकों ने इसे अग्रमेज भी कहा है। घनानंद के मृत्यु के पश्चात मौर्य वंश की स्थापना हुई थी। तो इस तरह से इतने फैक्ट आप इन प्रश्न से जुड़े हुए और भी ध्यान में रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर है। Most of the inscriptions engraved on an Ashokan pillar are written in which script? Ashok स्तंभ पर उत्कीर्ण अधिकांश अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? आपके ऑप्शन हैं ब्राह्मी लिपि, नागरी लिपि, देवनागरी लिपि, प्राकृत लिपि। सही जवाब होगा ब्राह्मी लिपि। ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब है। ब्राह्मी लिपि, अधिकतर अभिलेख ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, जो कि बाईं ओर से दाईं ओर लिखी जाती है। केवल दो अभिलेख मानसेहरा और शाहबाजगढ़ी, ये जो खरोष्टी लिपि में लिखे गए हैं और खरोष्टी लिपि दाहिने ओर से बाईं ओर, दाईं ओर से राइट टू लेफ्ट लिखी जाती है। भाषा की बात करें तो मुख्यतः तीन भाषा प्रयुक्त होती थी, प्राकृत, ग्रीक और अरमाइक। याद रखें इन फैक्टों को भी। अगले प्रश्न, प्रश्न अगले प्रश्न की ओर है। आ, किस गुप्त सम्राट को महाराजा धीराज के रूप में वर्णित किया गया है? Which Gupta Gupta emperor is described as Maharaja Dhiraj? आपके ऑप्शन है चंद्रगुप्त प्रथम, श्रीगुप्त, घटोत्कच और समुद्रगुप्त। इसका सही जवाब होगा चंद्रगुप्त प्रथम। चंद्रगुप्त प्रथम एक गुप्त राजा थे, ठीक है। उनका कार्यकाल 319 से लेकर 350 ईस्वी तक था और गुप्त संवत इन्होंने चलाया था। उनके राज्याभिषेक की तिथि को ही गुप्त संवत का प्रारंभ माना जाता है। प्रथम बार गुप्त शासकों में से इसने ही, आई मीन चंद्रगुप्त प्रथम ने ही चांदी के सिक्के चलाए थे। इसे प्रयाग अभिलेख के अनुसार लिच्छवी दौहित्र भी कहा गया है। तो ध्यान रखें, इतना फैक्ट इन प्रश्न से जुड़ा हुआ और भी, चूंकि प्रश्न कहीं बने तो इनसे भी बन सकते हैं। अगले प्रश्न की ओर है। Who was the court poet of Samudragupta? Samudragupta के दरबारी कवि कौन थे? आपके ऑप्शन है नागसेन, गणपति देव, हरिसेन और अच्युत। इसका सही जवाब होगा हरिसेन। ध्यान रखें, जो दरबारी कवि थे, पहले के राजा महाराजा अपने दरबार में कवि रखा करते थे, तो हरिसेन थे। समुद्रगुप्त के दरबारी कवि के द्वारा ही प्रयाग प्रशस्ति, यानी हरिसेन के द्वारा ही प्रयाग प्रशस्ति, जो कि एक स्तंभ लिख लिखा गया है। प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त को एक महान विजेता और संपूर्ण पृथ्वी को विजय करने वाला बताया गया है। प्रयाग प्रशस्ति में ही सर्वप्रथम भारतवर्ष का उल्लेख भी मिलता है। तो इतनी जानकारी और भी एडिशनल रूप से ध्यान में रखें।
प्रश्न संख्या अगली ओर है, who wrote the who wrote Katha Sarit Sagar? किसने कथा सरित सागर लिखा था? आपके ऑप्शन है कौटिल्य, सोमदेव भट्ट, विशाखदेव, क्षेमेंद्र। इसका सही जवाब होगा सोमदेव भट्ट। कश्मीरी लेखक हैं और ग्यारहवीं सदी में इसका उन्होंने लेखन किया है। कथा सरित सागर को कहानियों का सागर भी कहा जाता है, ध्यान में रखें। कथा सरित सागर सोमदेव भट्ट के द्वारा लिखा गया है। अगले प्रश्न की ओर है, which inscriptions of Rudradaman testifies to the annexation of Saurashtra in the western India by Chandragupta? Rudradaman का कौन सा शिलालेख चंद्रगुप्त द्वारा पश्चिमी भारत में सौराष्ट्र के लिए के विलय को प्रमाणित करता है? आपका ऑप्शन है जूनागढ़, मालवा, कोंकण, दक्कन। सही जवाब होगा जूनागढ़। अगले प्रश्न की ओर है, which daughter of Seleucus, which daughter of Seleucus did Chandragupta marry? यानी सेलुकस की किस पुत्री से चंद्रगुप्त ने विवाह किया था? हेलेना। याद रखिएगा, आपके ऑप्शंस जो हैं अपमा है, लौदीकिया है, हेलिना है, फिला है। इसका सही जवाब होगा Helena. Which of the following is not a distinctive zone of Maurya realms? निम्नलिखित में से कौन मौर्य साम्राज्य का एक विशिष्ट क्षेत्र नहीं है? आपके ऑप्शन है मगध के आसपास का महानगरीय क्षेत्र, गंगा घाटी में मुख्य क्षेत्र, राज्य के परिधीय यंत्र, दक्कन क्षेत्र। तो दक्कन क्षेत्र इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, पाणिनि की कौन सी पुस्तक ईसा पूर्व पांचवीं शताब्दी के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक जीवन की बहुमूल्य झलक प्रस्तुत करती है? आपके ऑप्शन है संयुक्त संयुक्त निकाय, अष्टाध्यायी, विनय पिटक, सुत पिटक, सुत निपात, है ना। इसका सही जवाब है option number two Ashtadhyayi. Option number two इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, Jia Barni was a councillor in the court of which sultan? यानी जिया बर्नी किस सुल्तान के दरबार में सलाहकार थे? आपके ऑप्शन है सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी, सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक, सुल्तान फिरोज शाह तुगलक, सुल्तान शमसुद्दीन इल्तुतमिश। इसका सही जवाब होगा सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक। अगले प्रश्न की ओर है, the Malfuzat e Taimur was written in which language? Malfuzat e Timur किस भाषा में लिखी गई थी? आपके ऑप्शन है कुर्दी, फारसी, अरबी और मंगोल। सही जवाब होगा मंगोल, ऑप्शन नंबर फोर। अगले प्रश्न की ओर है, Abul Fazl elucidation of the principle of sovereignty is contained in which book? यानी अबुल फजल की संप्रभुता के सिद्धांत की व्याख्या किस पुस्तक में निहित है? आपके ऑप्शन हैं फतवाए जहांदारी, तारीख रशीदी, अकबरनामा, तारीख हुक्म। इसका सही जवाब होगा अकबरनामा। अगले प्रश्न की ओर है, Which of the following is not a category of devotion as referred of Rizvi? निम्नलिखित में से कौन रिजवी द्वारा निर्दिष्ट भक्ति की श्रेणी नहीं है? आपके ऑप्शन है जन, मल, नामुश, अदब। अदब इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, which state as was under the Hyder Ali Khan and Tipu Sultan? पूछा गया हैदर अली खान और टीपू सुल्तान के अधीन कौन सा राज्य था? आपके ऑप्शन है हैदराबाद, मैसूर, अवध, बीजापुर। इसका सही जवाब होगा मैसूर, टीपू सुल्तान से जुड़ा हुआ और उनके पिता हैदर अली खान। ऑप्शन नंबर टू सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, name the book written by Fakhr e Mudabir, यानी फ़ख्र ए मुदाबिर का द्वारा लिखित पुस्तक का नाम बताइए। आपके ऑप्शन है अदब उल हर्ब बस सुजात, फतवाए जहाँदारी, मलफुजात ए तिमुरी, तारीख रशीदी। इसका सही जवाब होगा अदब उल हर्ब बस सुजात, ऑप्शन नंबर एक। अगले प्रश्न की ओर है, in which in which year did Aurangzeb die? Aurangzeb की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? आपके ऑप्शन है 1707, 1700, 1717, 1701। सही जवाब 1707, 1707। अगला प्रश्न, the British Parliament permitted uninterpreted interpreted interrupted flow of European missionaries in which act? British संसद ने किस अधिनियम में यूरोपीय मिशनरियों के निर्बाध प्रवाह की अनुमति दी थी? आपके ऑप्शन है भारत अधिनियम, चार्टर अधिनियम 1813, भारत परिषद अधिनियम, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम। इसका सही जवाब होगा चार्टर अधिनियम 1813। अगले प्रश्न की ओर है, under which act under which act would India be governed directly by and in the name of crown acting through a secretary of the state? यानी किस अधिनियम के तहत भारत सीधे राज्य सचिव के माध्यम से कार्य करते हुए राजपद द्वारा और उसके नाम पर शासित होगा? आपके ऑप्शन है भारत अधिनियम अठारह सौ अंठावन, बेहतर भारत सरकार के लिए अधिनियम, भारत परिषद अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर चार, भारत सरकार अधिनियम। अगले प्रश्न की ओर है, who founded the Brahmo Samaj? Brahmo Samaj की स्थापना किसने की स्थापना की थी? किसने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी? आपके ऑप्शन है रामकृष्ण परमहंस, दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय, ईश्वरचंद्र विद्यासागर। इसका सही जवाब होगा राजा राम मोहन राय। अगले प्रश्न की ओर है, who authored to who authored the doctrine of lapse? किसने व्यपगत के सिद्धांत की रचना की थी? आपके ऑप्शन है Lord Dalhousie, Lord Curzon, Lord Canning, Lord Acton. इसका सही जवाब होगा लॉर्ड डलहौजी। अगले प्रश्न की ओर है, where did the first serious mutiny break out in 1806? 1806 में पहला गंभीर विद्रोह कहाँ हुआ था? आपके ऑप्शन है झांसी, अवध, मेरठ और बेलूर। इसका सही जवाब होगा बेलूर। अगले प्रश्न की ओर है, when was the clemency resolution passed? Clemency resolution कब पारित किया गया था? आपके ऑप्शन है इकतीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन, इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन, दस पंद्रह मार्च अठारह सौ सत्तावन, तीस जून अठारह सौ सत्तावन। इसका सही जवाब इकतीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन होगा, ऑप्शन नंबर एक।
अगले प्रश्न की ओर है, What what does Renaissance mean? Renaissance का मतलब क्या होता है? पुनर्जागरण का क्या अर्थ है? आपके ऑप्शन है जन्म, पुनर्जन्म, प्रबोधन, संकल्प। यानी इसका मतलब है पुनर्जन्म, I mean rebirth. Option number 2 इसका सही जवाब है। Name the painter who painted the creation of Adam in the Sistine Chapel. यानी उस चित्रकार का नाम बताइए जिसने सिस्टीन चैपल में द क्रिएशन ऑफ एडम को चित्रित किया है। आपके ऑप्शन है Michelangelo, Leonardo da Vinci, Raphael, Donatello. इसका सही जवाब होगा माइकल एंजेलो, ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब। अगले प्रश्न की ओर है, to escape the problem of civic strife most Italian cities adapted. नागरिक संघर्ष की समस्या से बचने के लिए अधिकांश इतालवी शहरों ने डॉट डॉट को अपनाया था। आपके ऑप्शन है गणराज्य, सामंतवाद, सिग्नोरिया और अभिजातंत्र। इसका सही जवाब था सिग्नोरिया, ऑप्शन नंबर 3। अगले प्रश्न की ओर है, the study of God and religious subjects is called. आपके, अ, ईश्वर और धार्मिक विषयों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन है धर्म मीमांसा, पौराणिक कथा, दर्शन शास्त्र, मूर्ति पूजा। इसका सही जवाब होगा धर्म मीमांसा, ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, which Florentine scholar was wrote the Prince in 1513। आपके ऑप्शन है, पहले समझिए 1513 में किस फ्लोरेंटाइन विद्वान ने द प्रिंस लिखा था? द प्रिंस की रचना किसके द्वारा की गई थी? Giotto di Bondone, Niccolo Machiavelli, Desiderius Erasmus और गिलामो बुडे। इसका सही जवाब होगा मैकियावेली, आप याद रखें निकोलो मैकियावेली, ऑप्शन नंबर 2। अगले प्रश्न की ओर है, who painted the Grand Duke Madonna in 1505। आपके ऑप्शन है 1505 में द ग्रैंड ड्यूक मैडोना को किसने चित्रित किया था? ऑप्शन है राफेल, जियोवानी वेलिनी, जियो जियोर्जियोन और तिशिया। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 राफेल, ऑप्शन नंबर 1। अगले प्रश्न की ओर है, what is the science of language that deals with the pattern of sounds called. ध्वनियों के पैटर्न से संबंधित भाषा विज्ञान को क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन है वांगी मानसा, स्वनि विज्ञान, शारीरिक शरीर क्रिया विज्ञान, दर्शन शास्त्र। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा स्वनिम विज्ञान। स्वनिम विज्ञान यानी फोनोलॉजी, इसका ज़्यादा सुंदर शब्द है फोनोलॉजी, यानी ध्वनि के पैटर्न से संबंधित विज्ञान को क्या बोलते हैं? फोनोलॉजी। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब था। Which of the following factors do not determine the ability of an author of documents to tell the truth about the source?
निम्नलिखित में से कौन सा कारक दस्तावेज की लेखक के स्रोत के बारे में सत्य बताने की क्षमता को निर्धारित नहीं करता है? आपके ऑप्शन है उत्कट अवलोकन, सतर्कता और ध्यान की निपुणता, पूर्वाग्रह और तर्कसंगत समझ। प्रिजुडाइज जो है इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री पूर्वाग्रह। अगले प्रश्न की ओर है, Which of the following is not an ancillary discipline? निम्नलिखित में से कौन सहायक अध्ययन विषय नहीं है? आपके ऑप्शन है भाषा शास्त्र, कालक्रम, पुरातत्व, प्रौद्योगिकी। इसका सही जवाब होगा प्रौद्योगिकी। बालकृष्ण बुआ इचलकरंजीकर किसने किसके लिए जाने जाते हैं? आपके ऑप्शन है नाटकीय गायन संगीत, हिंदुस्तानी संगीत, संगीत नाटक, वाद्य संगीत। यानी इसका सही जवाब होगा हिंदुस्तानी संगीत, ऑप्शन नंबर टू। अगले प्रश्न की ओर है, Which of the following periodical did not become daily newspaper later? निम्नलिखित में कौन सी पत्रिका बाद में दैनिक समाचार पत्र नहीं बन पाई थी? हिंदू पंच, ज्ञानोदय, हिंदू प्रकाश, ज्ञान प्रकाश। इसका सही जवाब होगा हिंदू पंच, ऑप्शन नंबर एक। अगले प्रश्न की ओर है, What was the socio religious reform movement also known as? सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन को किस नाम से भी जाना जाता था? आपके ऑप्शन है भारतीय राष्ट्रवाद, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय जागृति, भारतीय पुनर्जागरण। इसका सही जवाब होगा भारतीय पुनर्जागरण, ऑप्शन नंबर चार। अगले प्रश्न की ओर है, Who founded the Arya Samaj? Arya Samaj की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? महादेव गोविंद रानाडे, आत्माराम पांडुरंग, स्वामी दयानंद सरस्वती, राम कृष्ण गोपाल भंडारकर। इसका सही जवाब होगा राम, रा, स्वामी दयानंद सरस्वती, ऑप्शन नंबर थ्री। अगले प्रश्न की ओर है, When was Ramakrishna Mission established? Ramakrishna Mission की स्थापना किस कब हुई थी? आपके ऑप्शन है एक मई अठारह सौ सत्तानवे, पंद्रह मई अठारह सौ सत्तानवे, पाँच मई अठारह सौ अंठानवे, पंद्रह मई अठारह सौ निन्यानवे। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर एक होगा एक मई अठारह सौ सत्तानवे, eighteen ninety seven. Ramakrishna Mission की स्थापना वन मई यानी फर्स्ट मई एटीन नाइन्टी सेवन को हुई थी। अगले प्रश्न की ओर है, When was Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry that is FICCI established? आपके ऑप्शन है nineteen twenty seven, nineteen seventy two, nineteen fifty seven, nineteen seventy five. यानी भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ फिक्की की स्थापना कब की गई थी? इसका सही जवाब होगा नाइनटीन ट्वेंटी सेवन, ऑप्शन नंबर एक। अगले प्रश्न की ओर है, Who was the first Indian women socialist and also the first Indian women revolutionary who fought for the motherland freedom after the 1857 uprising? यानी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अपनी मातृभूमि की स्वतंत्रता के लिए लड़ने वाली पहली भारतीय महिला समाजवादी और पहली भारतीय महिला क्रांतिकारी कौन थी? आपके ऑप्शन है doctor Annie Besant, Kasturba Gandhi, Sarojini Naidu, madam Bhikaji Cama. इसका सही जवाब होगा मैडम भिकाजी कामा, ऑप्शन नंबर चार। अगले प्रश्न की ओर है, Which movement was suddenly suspended following the mob violence at Chauri Chaura in Uttar Pradesh? किस आंदोलन को अचानक से उत्तर प्रदेश के चौरी चौरा में भीड़ हिंसा के बाद स्थगित कर दिया गया था? आपके ऑप्शन है भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, कृषक आंदोलन। असहयोग आंदोलन इसका सही जवाब होगा the non cooperation movement, option number 3। अगले प्रश्न की ओर है, who was the first president of the Indian National Congress? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? आपके ऑप्शन है Dada Bhai Naoroji, W C Banerjee, I Romesh Chandra Banerjee, Samuel Aaron और जमान, जमान लाल बजाज। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा W C Banerjee, option number 2। अगले प्रश्न की ओर है, which school of the thought follows an approach to knowledge based on observation और एक्सपीरियंस बट नॉट थ्योरी? यानी किस विचारधारा अवलोकन या अनुभव के आधार पर ज्ञान के दृष्टिकोण का अनुसरण करता है लेकिन सिद्धांत पर नहीं करता है? आपके ऑप्शन है सवाल, आपके ऑप्शन है सबाल्टर्न विचारधारा, राष्ट्रवादी विचारधारा, एनालिस विचारधारा, अनुभववादी विचारधारा। इसका सही जवाब होगा अनुभववादी विचारधारा, ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, who among the following historians belong to the Annales schools of history? आपके ऑप्शन है निम्नलिखित में इतिहासकारों में से कौन इतिहासकार, कौन इतिहासकार ने एनाल्स विचारधारा से संबंधित थे? आपके ऑप्शन है Marc Bloch, David Arnold, Arnold, Antonio Grams, Gramsci और जॉन स्टुअर्ट मिल। इसका सही जवाब होगा मार्क ब्लॉक, ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, who among the following is not a nationalist historian? निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रवादी इतिहासकार नहीं है? आपके ऑप्शन है रमेश चंद्र दत्त, दादा भाई नौरोजी, रामकृष्ण गोपाल भंडारकर, दा-, दामोदर धर्मानंद कौशाम्बी। इसका सही जवाब होगा दामोदर धर्मानंद कौशाम्बी, ऑप्शन नंबर 4। अगले प्रश्न की ओर है, where was the first session of All India Kisan Sabha held? किसान अखिल भारतीय किसान सभा का पहला सत्र कहाँ आयोजित किया गया था? आपके ऑप्शन है बम्बई, मैसूर, पुणे, लखनऊ। इसका सही जवाब होगा लखनऊ। अगले प्रश्न की ओर है, name the first boarding house opened by Chhatrapati Shahu Maharaj. यानी छत्रपति शाहू महाराज द्वारा खोले गए पहले छात्रावास का नाम बताइए। Shri Prince Shivaji Maratha boarding house, Chhatrapati Shahu boarding, Victoria Maratha boarding, Shahu boarding house. का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 होगा। अगले प्रश्न की ओर है, who founded the Theosophical Society? यानी थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? आपके ऑप्शन है madam Blavatsky, Annie Besant, Nellie Sen Gupta और मार्गरेट कर्जिन्स। इसका सही जवाब होगा मैडम ब्लावटस्की, ऑप्शन नंबर 1। अगले प्रश्न की ओर है, who had been the secretary of state for the Indian from 1874 and the prime minister from 1886 to 1892?
आपके ऑप्शन है, यानी क्वेश्चन था कि अठारह सौ चौहत्तर से भारत के राज्य सचिव और अठारह सौ छियासी से बिरानवे तक प्रधानमंत्री कौन रहे? आपके ऑप्शन है Lord Salisbury, Lord Cross, Lord Dufferin, Lord Ripon. इसका सही जवाब होगा लॉर्ड सैलिसबरी, ऑप्शन नंबर एक। अगले प्रश्न की ओर है, in which year did the Indian naval mutiny take place? यानी किस वर्ष में भारतीय नौसेना विद्रोह हुआ था? उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में, 1946। भारतीय नौसेना विद्रोह कब हुआ था? 1946 में। अगले प्रश्न की ओर है, the factory act that sought to limit the working hours of children and women was passed in which year? यानी किस कारखाना अधिनियम जिसमें बच्चों और महिलाओं के कार्य घंटों को सीमित करने की मांग की गई थी, किस वर्ष पारित किया गया? आपके ऑप्शन है अठारह सौ अट्ठासी, अठारह सौ नब्बे, अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ अंठानवे। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री, अठारह सौ इक्यानवे। अगले प्रश्न की ओर है, what ideology did Akbar follow to sustain the principle of authority and subordination in a hierarchical pattern? आपके एक पदानुक्रमित पैटर्न के अधिकार में अधिकार और अधीनता के सिद्धांत को बनाए रखने के लिए अकबर ने किस विचारधारा का पालन किया था? आपके ऑप्शन है liberal ideology, dominant ideology, conservative ideology, imperial ideology. इसका सही जवाब होगा इंपीरियल आइडियोलॉजी, ऑप्शन नंबर फोर इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। Name the volume on the history of Vijayanagar written by Robert Sewell that appeared in the year 1900। यानी रॉबर्ट सेवेल्स द्वारा लिखी गई विजयनगर के इतिहास पर उस खंड का नाम बताइए जो वर्ष उन्नीस सौ में प्रकाशित हुआ था। आपके ऑप्शन हैं द अनफॉरगॉटन एम्पायर, किसान राज्य और समाज, दक्षिण भारत का इतिहास, the new Cambridge history of India. इसका सही जवाब होगा अ फॉरगेटन एम्पायर, ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, name the official manual and gazetteer gazetteer of Akbar's reign. यानी अकबर के शासनकाल की आधिकारिक नियमावली और गजेटियर का नाम बताइए। आपके ऑप्शन हैं अकबरनामा, आईन अकबरी, सुलाह कुल, तारीख हुक्म। इसका सही जवाब होगा आईन अकबरी, ऑप्शन नंबर टू। अगले प्रश्न की ओर है, Who was, what was the Mughal ranking system called? यानी मुगल में मुगल पद प्रणाली को क्या कहा जाता था? आपके ऑप्शन है मनसबदारी प्रथा, जागीरदारी प्रथा, असरजरी प्रथा और जब्त प्रथा। इसका सही जवाब होगा मनसबदारी प्रथा, ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, where was Zabt not adopted in totally in sixteen hundred? यानी सोलह सौ में जब्त को समग्रतः कहाँ नहीं अपनाया गया था? आपके ऑप्शन है गुजरात, लाहौर, मुल्तान और आगरा। इसका सही जवाब होगा गुजरात, ऑप्शन नंबर एक। अगले प्रश्न की ओर है, Aurangzeb decided to streamline the revenue administration in Bengal to finance funds against whom? यानी औरंगजेब ने किसके खिलाफ धन के वित्त पोषण के लिए बंगाल में राजस्व प्रशासन को सुव्यवस्थित करने का निर्णय लिया था? आपके ऑप्शन है मंगोल, सिख, राजपूत और मराठे। सही जवाब होगा मराठा। अगले प्रश्न की ओर है, according to the study of toxic wastes in the United States, who among the following was least likely to live in an area damaged by the toxic wastes? यानी संयुक्त राष्ट्र में विषाक्त अवशिष्टों के अध्ययन के अनुसार विषाक्त अवशिष्ट से क्षतिग्रस्त क्षेत्र में निम्नलिखित में से किसके रहने की संभावना सबसे कम थी? आपके ऑप्शन है अफ्रीकी अमेरिकी, गोरे, लैटिनो, अमेरिकी मूल निवासी। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर टू, गोरे। अगले प्रश्न की ओर है, where did where did where did the redwood rabbi of Jewish community engage in a public struggle to protest one of the area's last remaining stand of redwood trees? यहूदी समुदाय के रेडवुड रब्बी, रेडवुड पेड़ों के अंतिम शेष क्षेत्रों में से एक की रक्षा के लिए सार्वजनिक संघर्ष में वो कहाँ प्रवृत्त थे? आपके ऑप्शन है, सही जवाब होगा डायरेक्ट आप आंसर देखिए कैलिफोर्निया। ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब होगा कैलिफोर्निया। अगले प्रश्न की ओर है, the Tzu Chi organisation that helped recycle millions of the pounds of paper and metal belongs to which country? यानी सूतजी संगठन जिसने लाखों पाउंड के कागज के पाउंड के कागज और धातु के पुनर्चक्रण में मदद की थी, किस देश से संबंधित हैं? इसका सही जवाब होगा ताइवान, ऑप्शन नंबर टू। Who अगला प्रश्न, who is recognised as the father of the nation और father of the republic of China? यानी किसे राष्ट्रपिता या चीनी गणराज्य के पिता के रूप में माना जाता है? इसका सही जवाब होगा Sun Yat Sen, option number three, Sun Yat Sen. अगले प्रश्न की ओर है, which of the following countries did not participate in the slicing slicing of Chinese melon? यानी निम्नलिखित में से किस देश ने slicing of the Chinese melon में भाग नहीं लिया था? इसका सही जवाब होगा इंडिया, आई मीन भारत। अगले प्रश्न की ओर है, which party did Yuan Yuan Shikai ने which party did Yuan Shikai form? यानी युआन शिकाई ने किस दल का गठन किया था? इसका सही जवाब होगा रिपब्लिकन पार्टी, ऑप्शन नंबर एक ही इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, which was the first commercial capital of Tokugawa Tokugawa Japan? यानी तोकुगावा जापान की पहली व्यावसायिक राजधानी कौन सी थी? इसका सही जवाब होगा ईदो, ऑप्शन नंबर फोर। अगला प्रश्न, where did the May fourth movement start यानी चौथे मई का आंदोलन कहाँ शुरू हुआ था? यानी पेकिंग में। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर फोर पेकिंग। अगले प्रश्न की ओर है, Which language was earlier known as Khas Kura? याद रखिएगा किस खास यानी किस भाषा को पहले खास कुरा के नाम से जाना जाता था? सही जवाब होगा नेपाली, ऑप्शन नंबर एक। अगले प्रश्न की ओर है, Which of the following is not the registered political party of Maldives? यानी निम्नलिखित में से कौन मालदीव का पंजीकृत राजनीतिक दल नहीं है? इसका सही जवाब होगा People's Democratic Alliance, option number four. अगले प्रश्न की ओर है, Which South Asian country is not within the confines of India's regional security framework? इसका सही जवाब, आप पहले प्रश्न समझिए एक बार, कौन सा दक्षिण एशियाई देश भारत के क्षेत्रीय सुरक्षा ढांचे के अंदर नहीं आता है? इसका सही जवाब होगा पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर टू। अगले प्रश्न की ओर है, Which country was labelled garrison state due to the lengthy tryst with military regimes? यानी सैन्य शासन के साथ अपने लंबे प्रयासों के कारण किस देश को गैरिसन राज्य का नाम दिया गया था? इसका सही जवाब होगा पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर एक। अगले प्रश्न की ओर है, Which resolution was adopted by the Muslim League demanding the formation of an independent Pakistan? यानी स्वतंत्र पाकिस्तान के गठन की मांग करते हुए मुस्लिम लीग द्वारा कौन सा संकल्पना अपनाया, अपनाया किया गया था, अपनाया गया था मतलब इसका सही जवाब हुआ लाहौर रिजोल्यूशन यानी लाहौर संकल्पना, ऑप्शन नंबर थ्री। अगले प्रश्न की ओर है, When did the first Anglo Burmese war take place? 1824। इसका सही जवाब होगा कि प्रथम बर्मी युद्ध कब हुआ था? 1824 ईस्वी में, 1824, ऑप्शन नंबर थ्री। अगले प्रश्न की ओर है, Who sold the island of Penang to the British in 1790? यानी 1790 में अंग्रेजों को पिनांग द्वीप किसने बेचा था? तो इसका सही जवाब होगा केदाह के सुल्तान ने, ऑप्शन नंबर फोर, ऑप्शन नंबर फोर। अगले प्रश्न की ओर है, When did Laos become a French protectorate? यानी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ था। लाओस फ्रांस का संरक्षित राज्य कब बना था? अठारह सौ तिरानवे, एटीन नाइन्टी थ्री में। अगले प्रश्न की ओर है, द Antyaja constitute of which caste? यानी अंत्याज किस जाति का गठित है, यानी यह किस जाति से संबंधित है? इसका सही जवाब होगा दलित। इस तरह से।